क्या आप कैनवा वेबसाइट के द्वारा टेक्स्ट का इस्तेमाल करके एआई फ़ोटो और वीडियो बनाना चाहते हैं? अगर हाँ तो मेरा आज का वीडियो इसी टॉपिक से जुड़ा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। आजकल हर कोई कैनवा का इस्तेमाल कर रहा है और कैनवा के अंदर आपको ऐसे बहुत सारे AI tool मिलते हैं जिनका इस्तेमाल करके आप एक से बढ़कर एक फ़ोटो और वीडियो बना सकते हैं और उसे यूट्यूब पर अपलोड करके लाखों रुपए की कमाई कर सकते हैं। अपने इस वीडियो के द्वारा मैं आप सभी को Text to Image और text to video बनाकर दिखाऊंगा ताकि आप खुद से भी Canva Pro का यूज करके AI video जनरेट कर सकें। तो चलिए सीधा मैं आपको Canva Pro के अंदर लेके चलता हूँ और वहीं पर मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो यहाँ मैंने अपना Canva Pro का अकाउंट ओपन कर लिया है। आप भी जो Canva Pro का अकाउंट है वो फ्री में एक्टिवेट कर सकते हैं, वो भी 45 दिन के लिए। उससे जुड़ा वीडियो मैं पहले ही अपने चैनल पर दे चुका हूँ। अगर आपने मेरा वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो जब आपके सामने देखिए कैनवा ओपन हो जाता है तो यहाँ आपको मैजिक स्टूडियो का ऑप्शन दिखाई देता है जिसमें आपको काफ़ी सारे AI tool मिलते हैं। लेकिन हम इस वीडियो के माध्यम से जिस टूल की बात करने वाले हैं वो है इमेज और वीडियो को लेकर टूल है। तो आप यहाँ नीचे आइए, देखिए इसमें आपको काफ़ी सारे एआई के टूल मिलते हैं। इनके भी बारे में आपको आने वाले टाइम में ज़रूर बताऊंगा, लेकिन अभी जो हम बात करने वाले हैं वो करने वाले हैं text to video and text to image की। तो नॉर्मल आपको यहाँ Text to Image वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का मैसेज आएगा। आप इस वाले ऑप्शन में क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने देखिए ये पेज ओपन हो जाता है, लेकिन अभी आपको यहाँ टूल नहीं दिखाई देगा। तो टूल के लिए आपको यहाँ ऐप्स वाले ऑप्शन में आना है और यहाँ Magic Media आपको सर्च करना है। तो यहाँ देखिए मैंने Magic Media सर्च कर लिया है और सबसे पहला ही टूल आपके सामने आ जाएगा। आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए और then यहाँ ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। जैसे ही आप ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके सामने देखिए इमेज और वीडियो दो कैटेगरी आ जाती है। इमेज के माध्यम से आप इमेज क्रिएट कर सकते हैं, वीडियो के माध्यम से आप वीडियो क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन अभी हम यहाँ इमेज की बात करने वाले हैं। यहाँ आपको अपना प्रॉम्प्ट लिखना होगा और यहाँ देखिए काफ़ी सारे स्टाइल दे रखे हैं इन्होंने। आप इनमें से किसी भी स्टाइल में अपना फ़ोटो क्रिएट कर सकते हैं। काफ़ी सारे स्टाइल हैं, किसी भी स्टाइल का इस्तेमाल आप फ्री में कर सकते हैं। यहाँ से मैं बैक आता हूँ। इसके बाद यहाँ फ़ोटो का साइज़ दे रखा है, किस साइज़ में आपको फ़ोटो चाहिए। अगर आपको स्क्वायर चाहिए तो स्क्वायर कर सकते हैं, अगर आपको लैंडस्केप चाहिए तो लैंडस्केप कर सकते हैं, अगर आपको मोबाइल के लिए चाहिए तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से हम एक प्रॉम्प्ट लिखते हैं।
और एक फ़ोटो जनरेट करते हैं। अगर देखिए आपको प्रॉम्प्ट लिखना नहीं आता तो आप चैट जीपीटी का भी यूज कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से मैं एक प्रॉम्प्ट मेरे पास पड़ा है उसको हम चैट जीपीटी में डालते हैं और वहीं से हम इमेज के लिए एक प्रॉम्प्ट जनरेट करने वाले हैं। तो यहाँ मेरे पास में चैट जीपीटी खुल गया है। यहाँ तो मेरे पास एक प्रॉम्प्ट है, वो मैं यहाँ कॉपी कर देता हूँ और देन एंटर करता हूँ। तो इसको मैंने एक बता दिया कि भाई मुझे इस टॉपिक से जुड़े इमेजेस के प्रॉम्प्ट चाहिए। तो देखिए इसने मुझे अलग अलग टॉपिक पे प्रॉम्प्ट बना के देती है। अब हम इनमें से किसी भी प्रॉम्प्ट का यूज अपनी इमेज के लिए कर सकते हैं। काफ़ी सारे हैं, आप इनमें से किसी का भी यूज कर सकते हैं, मतलब आप चैट जीपीटी का भी यूज कर सकते हैं प्रॉम्प्ट लिखने के लिए। तो चलिए यहाँ से मैं इस प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लेता हूँ और हम अपने इसी कैनवा के अंदर आ गए। यहाँ मैं इसको क्लिक करके पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ मैंने क्लिक किया और देन पेस्ट पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ से हम स्टाइल सेलेक्ट कर लेते हैं, जो भी आपको स्टाइल चाहिए वो स्टाइल आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। सपोज करिए मुझे फ़ोटो वाला ही इसमें यानी जो रियलिस्टिक है वो ही चाहिए। उसके बाद मैं स्क्वायर में ही यहाँ इसका साइज़ रखने वाला हूँ। तो बस आपको यहाँ जनरेट इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जनरेट इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ थोड़ा सा वेट करना होगा। चार तरह के ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे, आपको जो भी पसंद हो आप उस ऑप्शन को रख सकते हो। अगर मान लिया आपको कोई ऑप्शन पसंद नहीं आता तो आप उसे रीजनरेट कर सकते हो। ये देखिए इसने रियलिस्टिक फ़ोटो मेरे सामने यहाँ बना के दे दी है। तो आप इनमें से किसी भी इमेज का यूज़ कर सकते हो। सपोज करिए मुझे यही इमेज चाहिए, या आप इसका भी यूज़ कर सकते हो। आपको कोई भी इमेज पसंद आ रही है आप सिंपल एक क्लिक करेंगे वो यहाँ आ जाएगी। अगर मान लिया आपको इनमें से भी कुछ अलग से चाहिए तो नॉर्मल आपको देखिए यहाँ क्लिक करना होगा और जनरेट मोर लाइक दिस, यानी इसी की तरह ये आपको और इमेज जनरेट करके दे देगा। तो मैंने आपके सामने क्लिक किया है। अब हम थोड़ा सा वेट करते हैं। कैनवा प्रो में आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। आप इसका यूज़ फ्री में ज़रूर करके देखिए, क्योंकि अगर आप इसका फ्री में यूज़ करेंगे तो यकीन मानिए आप इसका जो वन ईयर का प्लान है वो ज़रूर लेंगे। तो हमारे सामने फिर से ऑप्शन आ चुके हैं। अब सिंपल मैं इस वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं इस वाले ऑप्शन में क्लिक करूँगा देखिए यहाँ इमेज यहाँ आ चुकी है। तो जस्ट आपको राइट क्लिक करना है, उसे बैकग्राउंड में सेट कर देना है। तो ये इमेज हमारी यहाँ आ चुकी है। इसी तरह आप चाहें तो वीडियो का भी यूज कर सकते हैं। वीडियो में भी आपको इसी तरह का प्रॉम्प्ट डालना होगा। तो जो प्रॉम्प्ट मैंने यहाँ डाल रखा है उसे मैं यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ देखिए मैंने वही प्रॉम्प्ट पेस्ट किया है। अब मैं सीधा जनरेट वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो अब हम देखते हैं कि हमको किस तरह का यहाँ वीडियो मिलने वाला है।
आपको यहाँ भी थोड़ा वेट करना होगा, फिर जैसा भी वीडियो चाहिए आपको मिल जाएगा। आजकल एआई का बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है और कैनवा जैसे सॉफ्टवेयर के अंदर ये जो एआई के टूल है ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। मैंने इसका जो प्रो प्लान है सिंगल अपने लिए ले रखा है कि काफ़ी सारे ऐसे फेसबुक पे ऐड चलते हैं, इंस्टाग्राम पे ऐड चलते हैं जो आपको कम प्राइस में देते हैं, लेकिन वो सब बकवास है। आपको एक महीना एक्सेस देके फिर हटा देंगे वो, और उसमें फिर देखिए आपका डाटा भी सेफ नहीं रहता। जो आप डाटा बनाते हैं वो लीक होने का ख़तरा उसमें बना रहता है। यहाँ जो मेरे पास अकाउंट है इसमें मैं जो भी काम करता हूँ वो सिर्फ मेरे पास रहता है, किसी दूसरे बंदे को दिखाई नहीं देता। पैंतालीस दिन के लिए तो आप इसका वैसे भी फ्री में यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ हमारा वीडियो जनरेट होने वाला है, हमको बस थोड़ा सा वेट करना होगा। और यहाँ देखिए कितने परफेक्ट रूप से इसने मुझे वीडियो बना के दे दिया है। जो प्रॉम्प्ट मैंने इसको दिया था इसी तरह का वीडियो इसने मुझे यहाँ बना के दे दिया है। अभी हम इसको यहाँ एक नया पेज बनाते हैं और इसे यहाँ रख के इसे प्ले करके देखते हैं। अभी फ़िलहाल इसे मूवमेंट नहीं हो रहा है। हम इसमें कोई और वीडियो बना के देखते हैं। तो फ़िलहाल इसको यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ। तो यहाँ से मैं एक दूसरा ही प्रॉम्प्ट देख लेता हूँ। यहाँ इसको मैंने कॉपी किया। अभी देखिए ये वैसे भी जो वीडियो का है बीटा वर्जन में हो सकता है इसमें फ़िलहाल कोई दिक्कत आ रही है, तो यहाँ से मैं बैक आता हूँ और देन या हम इसका देखिए एग्जाम्पल ही देखते हैं। ठीक है, यहाँ मैं सिंपल एग्जाम्पल वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ, ये ऑटोमेटिक जो इसका प्रॉम्प्ट है यहाँ आ चुका है। अब मैं सीधा जनरेट वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। अब हम यहाँ देखेंगे कि किस तरह का ये वीडियो हमको बना के देता है, क्योंकि यहाँ जो मैं प्रॉम्प्ट डाल रहा हूँ वो थोड़ा बड़ा प्रॉम्प्ट है, तो हो सकता है थोड़ा बहुत इसको टाइमिंग लगे, इसलिए इसने मुझे बना के नहीं दिया। लेकिन जो इनका अभी डेमो है वो हम देखेंगे और देन हमारे पास जो प्रॉम्प्ट मैंने कॉपी किया है उसको हम दोबारा इसके अंदर पेस्ट करने वाले हैं। तो हम यहाँ थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए जो इनका बाय डिफ़ॉल्ट प्रॉम्प्ट था वो डालते ही मेरे सामने एक वीडियो यहाँ आ चुका है। इसको मैं सिंपल जस्ट एक क्लिक करता हूँ और हम यहाँ इसको प्ले करके देखते हैं। ये देखिए, अगर मान लिया मैं इसको बैकग्राउंड में भी सेट करता हूँ तो आप देखिए किस तरह का ये वीडियो यहाँ बना है। तो चलिए अब मैं दोबारा से इसको फ़िलहाल मैं डिलीट कर देता हूँ, बैक आता हूँ। जो मेरे पास प्रॉम्प्ट है हम उसको दोबारा से डाल के देखते हैं, जो कि मैंने चैट जीपीटी से कॉपी किया है। अभी हम देखते हैं कि हमको वीडियो बना के देता है नहीं देता है। हालांकि जो मेरा प्रॉम्प्ट है वो थोड़ा बड़ा है तो इसमें थोड़ा सा टाइम भी लगता है और उसमें मूवमेंट होने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है। तो बस आपको यहाँ थोड़ा सा यानी एक मिनट से भी कम का वेट करना है, क्योंकि ये जो एआई का ज़माना है ये बहुत ज़्यादा फास्ट हो गया। आप सिंपल कुछ भी प्रॉम्प्ट लिखिए, प्रॉम्प्ट लिखते ही आपके सामने चीज़ें आ जाती हैं। यहाँ देखिए कितना परफेक्ट रूप से इसने मुझे वीडियो बना के दे दिया है। तो चलिए मैं जस्ट इसे क्लिक करता हूँ और यहाँ हम प्ले करके देखते हैं। अब इसे हम राइट क्लिक करके इसे बैकग्राउंड में सेट कर लेते हैं। अब यहाँ से इसको प्ले करते हैं। ये देखिए एआई वीडियो आप देख रहे हैं, यानी आप कुछ भी प्रॉम्प्ट लिखिए वही वीडियो आपके सामने आ जाएगा। और देखिए जो भी आप यहाँ एआई के माध्यम से इमेज और वीडियो जनरेट करते हैं वो आपको यहाँ अपलोड वाले ऑप्शन में दिखाई दे जाता है। अपलोड वाले ऑप्शन में आना है। अपलोड वाले ऑप्शन में आते ही देखिए जो हमने इमेज में आई थी वो भी इसने दिखा दिया और जो हमने यहाँ वीडियो बनाया था वो भी इसने दिखा दिया है। और अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो नॉर्मल आपको यहाँ क्लिक करना होगा और देन डाउनलोड वाले ऑप्शन में क्लिक करके आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से इसको मैं आपको डाउनलोड करके भी दिखा देता हूँ। इसको यहाँ से मैं आपको प्ले करके भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, देख रहे हैं आप। तो कैनवा प्रो के इस एआई फीचर्स का आप यूज करिए और इसी के माध्यम से इमेज और वीडियो जनरेट करके यूट्यूब पे अपलोड करके अच्छी खासी कमाई करिए। कैनवा प्रो किस तरह पैंतालीस दिन के लिए यूज़ किया जाता है उसका वीडियो मैं पहले ही दे चुका हूँ और आप मेरे साथ इसी तरह जुड़े रहिए। आगे भी मैं आपको कैनवा प्रो से जुड़े काफ़ी सारे वीडियो देने वाला हूँ ताकि आप इसका यूज सही तरीके से कर सकें।